Hi super fans, I am Swapnil और इस वीडियो में मैं करूंगा she hulk के episode 2 superhuman law का BreakDown. episode 1 के एंड में हुए इंसिडेंट के बाद Jennifer Walters की लाइफ में होते हुए आफ्टर इफेक्ट्स देखने मिलते हैं हमें इसी एपिसोड में। एपिसोड 1 के क्लाइमैक्स की छोटी सी बैटल में जूरी को बचाने की वजह से हर जगह इस सुपर ह्यूमन लॉयर की बातें होती हुई दिखती है। एक न्यूज एंकर के इंटरव्यू के दौरान जेनिफर को मिलता है उसका super hero name she Hulk, और जैसा कि ब्रूस बैनर ने उसे स्टार्टिंग में बताया था कि सुपर हीरोज को उनके नाम पिक करने नहीं मिलते, वही चीज जेनिफर के साथ यहाँ होती है। ऑल्दो वो होप करती है कि ये सुपर हीरो नेम लोगों के बीच पॉपुलर ना हो, लेकिन स्पॉइलर अलर्ट, इसी नाम से वो फ्यूचर में भी जानी जाएगी। अब जेनिफर के लिए उसके फ्रेंड्स पार्टी रखते हैं और सभी एक्सपेक्ट करते हैं उसे she hulk के रूप में देखने को, और ना चाहते हुए भी वो वही करती है। ऑल्दो जेनिफर अपनी सुपर हीरो इमेज से खुश नहीं है, लेकिन उसकी बेस्ट फ्रेंड निक्की उसके लिए एक्साइटेड दिखती है। बट जेनिफर उससे कहती है कि सुपर हीरो लाइफ सिर्फ विजिलेंटीज, बिलियनियर, नार्सिसिस्ट और एडल्ट ऑर्फन्स के लिए है। अब ऑफकोर्स यहाँ वो रेफरेंस दे रही है टोनी स्टार्क का, बट इन्हीं सेम कैरेक्टरिस्टिक्स में डीसी कॉमिक्स का ब्रूस वेन यानी कि बैटमैन भी आता है। फिर जेनिफर क्वेश्चन करती है कि क्या अवेंजर्स को पैसे भी मिलते हैं या फिर उनके पास हेल्थ केयर, मैटरनिटी लीव और इवन पेंशन भी होती है। ऐसे ही कुछ फाइनेंशियल इश्यूज से हमने Falcon and the Winter Soldier में सैम विल्सन को गुजरते देखा, जहां अवेंजर होते हुए भी उसको लोन नहीं दिया जा रहा था। अब जहां एक तरफ ये पार्टी होती है जेनिफर की न्यू फाउंड सुपर पावर्स की वजह से, वहीं उसका बॉस आके उसे बताता है कि वो पिछला केस हार गए हैं और इसी रीजन से उसकी कंपनी उसे जॉब से निकाल रही है। और इसी चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए फन वे में लोगों को चेंज कर दिया जाता है she Hulk attorney at law से she Hulk attorney for hire में। इंटरेस्टिंगली इसी नाम की एक मार्वल कॉमिक सीरीज है हीरोज फॉर हायर, जिसमें आयरन फिस्ट, ल्यूक केज और पावर मैन एक साथ मिलकर एक कंपनी फॉर्म करते हैं हीरोज फॉर हायर इनकॉर्पोरेशन, ताकि वो अपनी सुपर हीरो सर्विसेज सेल कर सके। अब शुरू होती है जेनिफर की एक न्यू जॉब ढूंढने की कोशिश, लेकिन उसकी सुपर पावर्स की वजह से उसे कोई भी हायर करना नहीं चाहता। अपनी फ्रेंड निक्की के साथ बैठ के जेन ऑनलाइन जॉब्स ढूंढती है। यहाँ पर जेनिफर की कंप्यूटर स्क्रीन पे बहुत सारी Hidden Details है, जिनमें सबसे पहले आता है ये क्यूआर कोड, जो कि एक और फ्री she Hulk comics के लिए है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा हमें बहुत सारी टैब्स दिखती है जिनमें नॉर्स माइथोलॉजी और द अवेंजर्स भी है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर है फाइंड एंटमैन, जो इस तरफ हिंट दे रही है कि एंटमैन फिर से मिसिंग है। क्या वो फिर से हाउस अरेस्ट पे है या फिर ये सीरीज पैरेलल वर्क कर रही है Ant-Man and the Wasp Quantumania के। ये काफी इंटरेस्टिंग बात है क्योंकि इसी एपिसोड में आगे चल के हमें पता चलेगा कि शैंगची में हुई abomination वाली इवेंट्स she Hulk के पैरेलल ही हो रही है। तो ये भी पॉसिबल है कि एंटमैन के थर्ड पार्ट की इवेंट्स भी she Hulk के पैरेलल दिखाई जा सकती हैं। इसी पेज पे राइट साइड में हमें दिखता है आयरन मैन 3 शूज की एड। क्या इसका मतलब है कि मार्वल यूनिवर्स में कोई कंपनी आयरन मैन डिजाइन पे बेस्ड शूज बना के बेच रही है? अगर ऐसा रियल वर्ल्ड में होगा तो मैं भी वो शूज खरीदने में इंटरेस्टेड रहूंगा। आपके क्या थॉट्स है इसके बारे में मुझे कमेंट्स में लिख के बताना। लेकिन एक्चुअल के EASTER EGGS अब शुरू होते हैं। इसी एड के नीचे हेडलाइन दिखती है, man fights with metal claws in a bar brawl, जो डायरेक्ट हिंट है वुल्वरिन की तरफ, यानी कि मैन विद मेटल क्लॉज और क्या हो सकता है। और वैसे भी MCU में मिस मार्वल के थ्रू ऑलरेडी म्यूटेंट्स इंट्रोड्यूस कर दिए गए हैं, तो फ्यूचर के Disney+ शोज और मूवीज में हमें इसी तरह की म्यूटेंट्स की हिंट जरूर देखने मिलेगी। और वैसे भी हम वुल्वरिन को इमेजिन कर ही सकते हैं बार में बैठ के चिल मारते हुए, और ऐसे में कोई उसे परेशान करेगा तो वो उसकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। इसी हेडिंग के नीचे हमें एक और आर्टिकल देखने मिलता है, why there is a giant statue of a man sticking out of the ocean, जो अगेन एक डायरेक्ट रेफरेंस है इटर्नल्स का। इटर्नल्स की क्लाइमैक्स बैटल में यूनिमाइंड की मदद से सर्सी सेलेस्टियल टियामट को एक स्टैचू में चेंज कर देती है, जो ऑफकोर्स पानी के बाहर दिख के आता है। और इसी चीज को एक मीम की तरह यूज किया जा रहा था कि MCU यूनिवर्स में कोई भी इस चीज को एड्रेस क्यों नहीं कर रहा, तो फाइनली उस चीज को भी यहाँ पर एड्रेस कर दिया गया है। यानी कि MCU यूनिवर्स में भी लोग इस सोच में जरूर है कि ये क्यों हुआ है, बट मे बी उन्हें अभी तक इटर्नल्स की सच्चाई नहीं पता। अब जेनिफर को मैसेज आता है उसकी मदर का, जहां उसे फैमिली डिनर के लिए बुलाया जाता है। यहाँ पर हमें फिर से दिखता है जेनिफर का कैप्टन अमेरिका के साथ ऑब्सेशन, क्योंकि उसी की फोटो जेनिफर की लॉक स्क्रीन पे लगी हुई दिखती है। अब अपने पेरेंट्स के घर पे डिनर टाइम पे वो जिस चीज को अवॉइड करने की कोशिश करती है, यानी कि सुपर पावर्स की वजह से उसे जॉब से निकाल देने वाली बात, उसी चीज को सभी लोग सबसे ज्यादा डिस्कस करते हैं। जेनिफर का फादर उससे हॉकाई के बारे में पूछता है कि क्या वो फाइट्स के बाद अपने एरोज कलेक्ट भी करता है या उन्हें ऐसे ही सिटी में पड़े रहने देता है, यानी कि जनरल पब्लिक के थॉट्स में आने वाले वो क्वेश्चंस जिन्हें MCU में कभी एड्रेस नहीं किया गया है। लेकिन फिर उसका फादर उसे सेपरेटली जाके ये समझाता है कि उसकी फैमिली उससे प्यार करती है और उससे कहता है कि ऑल्दो ये न्यू टॉपिक है लेकिन इस फैमिली में वो फर्स्ट hulk नहीं है और एटलीस्ट उसने कोई सिटी तो डिस्ट्रॉय नहीं की। अब यहाँ पर ऑफकोर्स वो बात कर रहा है ब्रूस बैनर की, जो उसका कजन है, और मोस्ट प्रॉब्ली जिस सिटी को डिस्ट्रॉय करने की बात की जा रही है वो एज ऑफ अल्ट्रॉन में डिस्ट्रॉय हुई साउथ अफ्रीकन सिटी जोहान्सबर्ग की बात कर रहा है। ऑफकोर्स हमें ये नहीं पता कि hulk ने एक्चुअल में कितनी सिटीज डिस्ट्रॉय की है MCU वर्ल्ड में। अब अपनी लाइफ की लेटेस्ट प्रॉब्लम से जूझ रही जैन वापस बैठी होती है बार में, जहां पर उसे मिलता है G L K and H का होल्डन हॉलीवे। अब यही वो सेम कंपनी है जहां कॉमिक्स में भी Jennifer Walters काम करती है। इनफैक्ट ये एग्जैक्ट सीन रिप्लिकेट किया गया है Marvel Comics के इस सीन से, बस फर्क इतना है कि कॉमिक्स में हॉलीवे उसे हायर करता है एज ह्यूमन उसकी लॉयर स्किल्स के लिए। वहीं यहाँ पर हमें आगे चल के पता लगेगा कि उसे हायर किया गया है she hulk के रूप में superhuman law डिवीजन को लीड करने के लिए। अब जेनिफर उसकी पूरी बात सुने बिना ही सिर्फ एक शर्त रखती है कि वो अपनी बेस्ट फ्रेंड निक्की रामोस को भी एज अ पैरालीगल अपने साथ लाएगी और वो जॉब एक्सेप्ट कर लेती है। अब नेक्स्ट डे G L K N H के ऑफिस में हॉलीवे से मिलने पे उसे पता चलता है कि उन्होंने जेनिफर को नहीं बल्कि she hulk को हायर किया है और अगर उसे उनके लिए काम करना है तो उसके she hulk form में ही रहना पड़ेगा। जेनिफर को यहाँ पर उसका अपना ऑफिस मिलता है और उसे और निक्की को ग्रीट करने आता है इसी सुपर हीरो लॉ डिवीजन का एक और member Augustus Puglees A K Pug. Marvel Comics में पग का जेन पे क्रश था और वो उसे ह्यूमन और she hulk दोनों ही फॉर्म में पसंद करता था, लेकिन वो ये चीज कभी भी उससे एक्सप्रेस नहीं कर पाया। मे बी यहाँ वो चीज चेंज होती हुई दिखे। अब she hulk को मिलता है उसका first case Emil Blonsky A K abomination, जिसे हम ऑब्वियसली जानते हैं 2008 की द इनक्रेडिबल hulk मूवी से, जहां ब्रूस बैनर के ब्लड सैंपल की वजह से वो बन गया था abomination और क्लाइमैक्स बैटल में hulk से हारने के बाद वो पहुंच गया था जनरल रॉस की कैद में। लेकिन फिर 13 सालों के बाद पिछले साल की Shang-Chi and the Legend of Ten Rings में हमें वो फिर से दिखा एज abomination ही वोंग के साथ फाइट करते हुए एक रिंग में, जिस बात का जिक्र यहाँ पर भी एपिसोड में आगे चल के होगा। ऑल्दो abomination हमें साल 2024 के Disney plus animated series Marvel Zombies में फिर से दिखेगा, जहां पर वो मोस्ट प्रॉब्ली एक मल्टीवर्सल कैरेक्टर हो सकता है। अब जेनिफर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से पहले तो ब्लॉन्स्की का केस लेने से मना करती है, लेकिन फिर वो मान लेती है एक बार उससे मिलके उसकी बात सुनने को। अब इसके लिए जेनिफर जाती है डीओडीसी प्रिजन में, जो कि हमने ट्रेलर के सीन्स में भी देखा था। ये वही प्रिजन है जिसे रिसेंटली मिस मार्वल सीरीज में भी इस शो के विलन्स क्लैंडेस्टाइन्स को कैद करने के लिए यूज किया गया था। ऑल्दो लगता नहीं ये प्रिजन इतना भी सिक्योर्ड है, क्योंकि क्लैंडेस्टाइन्स तो बहुत इजीली भाग गए थे। यहाँ पर जेनिफर मिलती है emil blonski से और वो होता है अपने ह्यूमन फॉर्म में। एमिल उसे बताता है कि वो abomination बनना नहीं चाहता और उसने चूज किया है ह्यूमन बने रहना, जिसका मतलब है कि जेनिफर की तरह emil blonski भी अपने hulk फॉर्म को कंट्रोल कर सकता है, यानी कि वो दोनों ही सिलेक्ट कर सकते हैं कब उन्हें hulk फॉर्म में रहना है और कब ह्यूमन फॉर्म्स में। यानी कि सिर्फ ब्रूस बैनर ही है जिसे अपने ऑल्टर ईगो hulk से भी डील करना पड़ता है। अब ब्लॉन्स्की यहाँ पर यह भी बताता है कि ब्रूस बैनर पे किया हुआ अटैक वो थंडरबोल्ट रॉस के कहने पे कर रहा था, यानी कि यूएस गवर्नमेंट के ऑर्डर्स के अंडर ही। और शायद यही वो पॉइंट होगा जिसे उठाकर she hulk blonski का केस लड़ते हुए दिखेगी। जेनिफर यहाँ पर मेंशन करती है abomination का हार्लम सिटी में किया हुआ डिस्ट्रक्शन, जो 2008 की द इनक्रेडिबल hulk के क्लाइमैक्स में हुआ था। लेकिन एंड में जेनिफर रियलाइज करती है कि उसे emil blonski की हेल्प करनी चाहिए और इसी बारे में डिस्कशन करने और बेसिकली अपना डिसीजन बताने के लिए वो ब्रूस बैनर को कॉल करती है। अब ब्रूस भी उसके इस डिसीजन को सपोर्ट करता है और उससे कहता है कि वो फाइट कई सालों पहले हुई थी और अब वो टोटली डिफरेंट पर्सन है, लिटरली, क्योंकि लिटरली 2008 की द इनक्रेडिबल hulk में hulk को प्ले किया है एक्टर एडवर्ड नॉर्टन ने और उसके बाद की सभी MCU मूवीज में उस कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं Mark Ruffalo as Bruce Banner. अब यहीं पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज रिवील होती है कि hulk है उसी साकारन स्पेसशिप में जिसकी वजह से एपिसोड वन में उनका एक्सीडेंट हुआ था। मतलब कि जो भी मैसेज hulk के लिए अर्थ पे भेजा गया था उसी को हैंडल करने के लिए वो अब जा रहा है साकार प्लेनेट। अब अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट हिंट्स है Marvel Comics की प्लेनेट hulk और फिर फ्यूचर में even World War Hulk comic story line के MCU में अडेप्टेशन की तरफ। इन कॉमिक्स की और डिटेल्स मैं फ्यूचर वीडियोस में डिस्कस करूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब ब्रूस से बात करने के बाद जेनिफर कॉल लगाती है हॉलीवे को और abomination का केस लेने के लिए अग्री करती है, लेकिन वो उसे कहता है टीवी पे न्यूज देखने को और न्यूज में हमें दिखता है abomination एक अंडरग्राउंड फाइट क्लब में फाइट करते हुए। ये एग्जैक्ट वही मोमेंट है जहां शैंगची में उसकी सिस्टर जियालिंग के चलाए हुए अंडरग्राउंड फाइट क्लब में abomination और वोंग के बीच बैटल होते हुए दिखाई गई है। अब ऑफकोर्स एज ऑडियंस हमें पता है कि abomination और वोंग की बैटल एक्चुअल में फाइटिंग प्रैक्टिस थी, जिसके बाद वोंग उसे खुद डीओडीसी प्रिजन में वापस छोड़ता भी है और मोस्ट प्रॉब्ली इसके पीछे गवर्नमेंट खुद है जो फ्यूचर में abomination को एक वेपन की तरह यूज करना चाहते हैं। लेकिन अब इस लीक्ड फुटेज की वजह से लोगों को ये लगेगा कि abomination जेल ब्रेक करके गया फाइट करने के लिए और इसी रीजन की वजह से जेनिफर के लिए अब उसका केस लड़के जीतना काफी मुश्किल हो जाएगा। अब ये न्यूज देखने के बाद जेनिफर फिर से फोर्थ वॉल ब्रेक करके ऑडियंस के साथ अपने थॉट्स शेयर करती है, जहां ये एपिसोड खत्म होता है। लास्ट एपिसोड की तरह इस एपिसोड में भी एंड क्रेडिट्स में बहुत सारे एनिमेटेड फॉर्म में फ्यूचर और पास्ट एपिसोड्स के सीन्स दिखाए जाते हैं और एपिसोड खत्म होता है short funny end credit scene के साथ, जहां जेनिफर की she Hulk abilities को उसकी फैमिली यूज करती है घर के काम करवाने के लिए, बिल्कुल उसी तरह जैसे घर के सबसे लंबे मेंबर से ही बल्ब चेंज कराया जाता है। लेकिन यहीं पर फाइनली खत्म होता है एपिसोड 2। She Hulk के एपिसोड 1 का BREAKDOWN और Hidden Details देखने के लिए ये वाला वीडियो चेकआउट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।